हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो माई चैनल पर्पल क्रियेशन्स प्लीज सब्सक्राइब आर चैनल एंड दोंट फर्गेट तो हिट बेल आइकन हेलो फ्रेंड्स आज इस वीडियो में मैं आपके लिए क्रोशिय का सॉक्स लेकर आईगो लेडिस सॉक्स है और यह थर्टी नाइन फॉर्टी साइज है थर्टी नाइन के भी आजएगा फॉर्टी के भी आजएगा यह क्रोशिय से बनाएं है बहुत एजी है इसके लिए मैंने साथ नंबर का क्रोशिय यूज किया है और फोर प्लाई की उन है चलिए स्टार्ट करते हैं फिर इसके लिए सबसे पहले नॉट बनाई है मैंने और यह चेन बनानी है पहले है फांडेशन यह चेन है रो है तो इसलिए इसमें मैं 66 चेन बनाऊंगी एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, यारा, बारा 66 चेन बनानी है इस साइज के लिए अगर आपको छोटा साइज चाहिए तो आप इसमें कम कर सकती है जैसे कि 37 साइज के लिए चाहिए तो आप इसमें 56 चेन डाल सकती है यह मैंने बड़े साइज का पैर का बनाया है तो मैं इसके लिए 66 चेन बनाऊंगी यह देखिए मैंने 66 चेन बना लिया अब सेकिंड रो स्टार्ट करती हूँ एक, दो, तीन थर्ड चेन में डबल क्रोशिय बनाना है एक बार और इसी में डबल क्रोशिय बनाना है यह देखिए, तीन हो गए, एक, दो, तीन, यह तीन डबल क्रोशिय होगा इसी चेन में अब हमें दो चेन, दो चेन बनाके फिर इसमें इसी स्टिच में डबल क्रोशिय बनाना है तीन बार ये इसमें डवल कुरूशे बनाना है इसके बाद हमने तीसरे स्टिच में एक, दो, ये तीन तीसरे स्टिच में एक, दो, तीन तीसरे स्टिच में हमें हाफ कुरूशे करना है उसके बाद एक, दो, तीन तीसरे स्टिच में डबल कुरूशे तीन बार डबल कुरूशय करना है पहले इसमें उसके बाद दो चेन फिर इसमें तीन बार डबल कुरूशय बनाना है इसके बाद तीस्टी चेन में एक दो तीस्टी चेन में हाफ कुरूशय इसके बाद तीस्टी चेन में एक दो तीस्टी चेन में इसमें पहले तीन बार डबल कुरूशय बनाएंगे तो तीन तीन डबल कुरूशय बनाने के बाद दो चेन बनानी है एक दो इसके बाद फिर इसी में तीन डबल कुरूशे बनाना है एक दो और ये तीन फिर तीसरे स्टिच में एक, दो, तीन तीसरे स्टिच में हाफ क्रोशे बनाना है इसके बाद एक, दो, तीन तीसरे स्टिच में तीन वार डबल क्रोशे ये तीन बाद डबल क्रोशे बना लिए उसके बाद दो चेन इसके बाद फिर तीन बाद इसी में डबल क्रोशे बनेगा एक एक दो और ये तीन इसके बाद तीसरे देशरी चेन में हाफ क्रोशे तीसरी चेन में तीन बाद डबल क्रोशे बने इसके बाद दो चेन फिर इसके बाद फिर इसमें तीन बार डबल क्रोशे आ इधर तक मैं बना के आपको दिखाती है यह रो इसी तरीके से बनेगी यह देखिए मैंने पूरी रो कम्प्लीट कर लिया एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा इसमें यह वाले ग्यारा बनेंगे यह वाले पैटर्न ग्यारा बनेंगे अगर आपको छोटा बनाएं तो आप नो भी बना सकती है अब मैं इसकी सेकेंड रो बना रही हूँ तो यहां से मैंने यह कम्प्लीट किया था इसके बार तीन चेन बनानी है एक, दो, तेन मैं यहां से एक बार दुबारा बता देती हूँ आपको यह यह तीन मैंने डबल क्रूशे बनाके दो चेन बनाई है अब इसी में मुझे तीन डबल क्रूशे बनाने है यह देखिए यह पैटन अब इसको तीसरे स्टिच में हाफ क्रूशे बनाके इसको क्लोज कर देते हैं इस वाली रो गया है मतलब कम्प्लीट होगी यह वाली रो देखिए अब इसके बाद हमें सेकिंड रो बनानी है तो इसके लिए हमें तीन चेन बनानी है एक दो तीन तीन चेन बनाके इसको टर्न किया और जो बीच में गैप है यह देखिए सब में गैप है जो इसमें हमें पहले तीन तीन बार डबल क्रोश्य बनाना है इसके बाद दो चेन बनानी है जैसे कि हमने पिछली रो में बनाया तो उसी तरह यह रिपीट करना है अब इसके बाद फिर इसमें तीन डबल क्रोश्य बनाने है इसके बाद इसमें भी पहले तीन डबल क्रोश्य बनेंगे इसके बाद बीच में दो चेन फिर तीन फिर तीन डबल क्रोश्य बनाने है फिर इसमें पहले तीन डबल क्रोश्य बनाने है इसके बाद दो चेन फिर डबल क्रोश्य बनाने है तीन बाद इसमें डबल क्रोश्य बनेगा इसमें नेक्स्ट पैटन आई ये देगे तीन बार पहले डबल क्रोश्य बनाने है तीन बार पहले डबल क्रोश्य बनानेगे इस तरीके से हैं अब ये पूरा जो शूज में पैटन बनेगा इसी तरह से बनेगा पूरा इसी तरह से बनना है और हमें इसके लिए यहां से यहां तक मैंने 21 रो बनाई है और आप अगर इससे छोटा बनाना चाहती है तो 19 रो बना सकती है मैंने इसके लिए 21 रो बनाई है यह बता है यह जो gap होता है हमने पहले जो 2 chainा बने因 इसी में बनेगा यह पैटन बस तीन बार पहले डबल क्रॉश्य बनाना है तो यह बनानी है और फिर इसके बाद तीन बार फिर डबल क्रॉश्य बनाना है यह रो कम्प्लीट करके मैं अभी बताती हूं आपको यह लास्ट वाला है में पहले तीन बार डबल क्रूशर बनाना है इसके बाद दो चेन इसके बाद फिर तीन बार इसमें डबल क्रूशर बनाना है यह रो कम्प्लीट हो गए यह देखे हैं अब हमें इसको तीन चेन बनानी है एक दो तीन जब भी हम नेक्स्ट रो स्टार्ट करेंगे तो तीन चेन ही बनानी है अब इसके बाद फिर इसी गैप में यह तीन बार डबल क्रूशर बना इसके बाद दो चेन इसके बाद फिर इसमें तीन बार डबल क्रूशर बनाना है इसमें यह गैप में पहले तीन डबल क्रूशर बनाना इसके बाद फिर इसमें यह गैप में पहले तीन डबल क्रूशर चेन और तीन डबल क्रूशर अब इस गैप में फिर तीन डबल क्रूशर दो चेन और फिर इसके बाद फिर इसमें तीन डबल क्रूशर इस तरीके से यह पैटन बनेगा अब मैं इसका पूरा कम्प्रीट करके बताती हूं 21 रोज बनाके फिर मैं आपको बताती हूं यह देखी यह कम्प्लीट हो गया इसका यह वाला सेकिंड पार्ट सेकिंड शॉक्स और इसको मैं यहां से आपको सिलना बताती हूं यह 21 रोज हो गई है कम्प्लीट धागी को थोड़ा सा कट करते हैं इसको ऐसी रहने देती हूं मैं और इसको सुई में डालके उन को यह देखी अब हमें इस तरीके से इसको यह यह है बिल्कुल अग्दम किनारे से यह इस तरीके से ऐसे यह से इसको पूरा नहीं कीचना है इसको इतना ही रहने देना है इस किनारे पर इतना छोड़ना है से और बाकी है इसाल ऑफया है सुवरा शॉश ऑफयाँ का इस अपटो का इस और बावादो का इस और एसे और बावादा अजया है यह इस कॉर्नर तक पूरा ऐसे सिल देते हैं इसको फिर हम इस पार्ट को ऐसे खीशते हैं टाइटली इस तरीके से इसको और इसको भी ऐसी की देते हैं और इसको एक नॉट लगाते हुए टाइटली बंद करना है यह ऐसे यहां से मेरी उन टूबगे मैं दुबारा इसको करती है यह देखेजिए मैं नहीं हाँ यह दुबारा से मैंने इसको इंदे ऐसी तरे इसे दोनों कॉर्नर को में कस देती हूं ऐसे और इसको अच्छी तरह टाइट करके बंद देती है यह देखेजिए इसको मैंने टाइटली इसको कर दिया है इसको नॉट लगाके टाइट कर दिया है बिल्कुल अब इस होल को भी हम सिल देते हैं इस होल को हम बंद कर देंगे अब इस तरीके से हम दोनों को जॉइन करते हुए सिलते जाएंगे यह देखिए अब हम इसको दोनों को सिल लेते हैं और जो इनके होल थे अभी मैं बताती हूं यह दोनों के होल दोन तरफ के होला है तो दोनों ऐसे इसके बीच में से इसे जॉइंट कर देते हैं आएंगे जनके होल हो ईसे दोनों के होल दोनी है ते झाल झाल अब हम इसको इसके बरावर सिल देते है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ और यह नो यह पिल्कुल इसके एकवल आ गया है बिल्कुल इसके एकवल है अब इसको हम बंद कर देते हैं इस तरीके से यहां से एक बार इसको और लॉक कर देते हैं अब हम यह वाला पॉशन जो इसका यह वाला हिस्सा है इसे क्रोशे से बंद करेंगे इस तरीके से इससे क्रोशे से तरीके यह वाला है इस तरीके से इस्टर इससे बंद करेंगे इससे क्रोशे साफवाध्स करेंगे यह मुल्म बंद करेंगे ठीके से झाल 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 यह हो गया पुरा कम्प्लीट हो गया है बैक साइट सिल गई है तोचय से मैंने बना दिया है अब इसको उनको कट कर लेते हैं जैसे मैंने यहां फ्लार लगाया है मैं अभी यहां भी फ्लार बनाना सिखाती हूँ वैसे मैंने एक वीडियो में डाला है मगर मैं फिर भी दुबारा बनाना सिखाती हूँ इसके लिए पहले नॉट बनाई है और मैंने इसके लिए 52 चेंज बनाई है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, इस तरीके से 52 चेंज बनाई है यह मैंने 52 चेंज बना लिए है अब यह देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच वी चेंज में डवल कुश्य बनाना है इसके बाद एक, दो, तीसरी चेंज में डवल कुश्य बनाना है दो चेंज बनानी है फिर इसी स्टेच में यह वाला डवल कुश्य बनाना है इसके बाद फिर एक, दो, तीसरी चेंज में डवल कुश्य बनाना है दो चेंज बनानी है और इसी में डवल कुश्य फिर बनाना है एक, दो, तीसरी चेन में डबल कुरूश्य बनाना है, दो चेन बनेंगी, फिर इसी में डबल कुरूश्य बनेगा, फिर तीसरी चेन में एक, एक, दो, तीसरी चेन में डबल कुरूश्य बनेगा, दो चेन बनेंगी, और फिर इसी में ही डबल कुरूश्य बनेगा, एक, दो, तीन, तीसरी चेन में डबल कुरूश्य बनेगा, दो चेन, और फिर इसी स्टिच में डबल कुरूश्य है, इस तरीके से ये पूरी चेन में इसी तरीके से ही बनना है, मैं पूरी रोग कंप्लेट करके बताती हूँ, यह देखिए यह लास्ट वाला है एक दू यह फर्स्ट और कम्प्लीट हो गई है अब इसके बाद सेक्ट रोग के लिए पहले तीन चेन बनेंगे एक दो तीन इसको टर्न किया और इसमें एक दो तीन चार पाँच छे और इसको भी इंकूलूड करना है तो यह साथ डबल क्रोशे हुए है हर बार साथ ही डबल क्रोशे बनेंगे इसको इस तरीके से हाफ क्रोशे बनाया इसको वी शेप के जो है इसमें साथ बार डबल क्रोशे बनेंगे यह देखिए एक तरीक से एक दो तीन चार उच छे और यह साथ हर इस वाले गैप में साथ डबल क्रोशे बनेंगे अब इसमें यह हाफ क्रोशे बनाके फिर इसमें साथ डबल क्रोशे बनेंगे एक दो तीन चार पांच छे और यह साथ पूरी रो में इसी तरीके से हर गैप में यह वाले गैप में वी जो वी की शेप में है इसमें साथ बार डबल क्रोशे बनेगा इसमें हाफ क्रोशे बनाया इसके बाद इसमें हाफ क्रोशे बनाया इसके बाद इस वाले गैप में साथ डबल क्रोशे बनाने इसमें हाफ क्रोशे बनाया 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 इ दो तीन चार पाँच छे यह साथ यह देखिए यह पूरी रोग कम्प्लीट हो गई है अब इस वाले लूब को इसमें से निकाल देते है स्किप करते है स्लिप स्टिच स्लिप करके इसको एक बार और चेन बनाई और इसको अना थोड़ा बड़ा कट करते हैं यह उनका आकि इसको टाइट कर देते हैं और अब इसके बार सुई में धागा डालके इसको इनको डालके इसको फ्लावर की शेप में देते हैं अभी देखिए यह इसका राइट साइड है तो हम राइट साइड को ही इस तरीके से लेफ्ट साइड में फोल्ड करते जाएंगे इस तरीके से फोल्ड करना इसको यह देखिए इस तरीके से यह फोल्ड हो जाता है अब हमें इसकी बैक साइड से इसको सिल देना है इस तरीके से सिल देना है और इसको भी इस तरीके से सिल देना है इसको इस तरीके से इसके साथ अटाच करते इस देना है इसकी बैक साइड है बैक साइड का इस तरीके से सिल देते हैं यह देखें यह प्लावर की शेप आगई अब मैं इसको एक बार सेंटर से उसिल देती है यह देखें अब इस तरीके से इसमें लग जाएगा अब मैं आपको बताते हूं अब इसको अब इसे बैक साइड से इसे पक्का करके लॉक करको लॉक करके इसे बंद कर दो इस तरीके से लॉक हो जाता है कटनी करना इसको उनको कटनी करना है और इसके इस तरीके से इसे जॉइंट कर देते हैं इसके साथ अब कर दिसे अब कर दो दो कर दो कर दो... अब बना है झाल झाल पैक साइट से उस्टी काज लौक कर देते हैं अंदर की साइट से अंदर है जो इसका फ्लावर का अंदर का ने हमें जा Estoyde बाए कि रेकिन काज टो रोगया टनर की साइडर है मैं इसको diluices के साथ है। हुज करते होगे से नहीं में लोगिदेते हैं तरहा हुज। झाल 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 यह देखिए इसका यह पियर कंप्लीट हो गया इसका यह विया झाल झाल झाल